पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव के लिए BJP ने अभी से दमखम लगाना शुरू कर दिया है। बिहार चुनाव के बाद अब BJP की नजर पूरी तरह से पश्चिम बंगाल पर टिक गई है। कल जहां केंद्रीय मंत्री अमित शाह भी ममता दीदी के गढ़ में गरजे, तो वहीं अब BJP मिशन बंगाल के लिए एक मास्टरप्लान तैयार कर रही है। क्या है BJP का मास्टरप्लान, ये रिपोर्ट देखिए।
बिहार चुनाव तो अपने अंतिम दौर में है, लेकिन BJP की निगाहें अब अगले साल पश्चिम बंगाल में होने वाले चुनाव पर टिक गई है। बंगाल में जहां BJP ने सियासी जमीन तैयार करने के लिए अमित शाह को मैदान में उतार दिया है, तो इसी के साथ BJP मिशन पश्चिम बंगाल के लिए अपनी सबसे मजबूत टीम उतारने की तैयारी में है। राज्य में काम कर रही मौजूदा टीम के साथ देश भर के चुनावी दांवपेच और रणनीति में माहिर बारह नेताओं को भी चुनाव तक बंगाल की जिम्मेदारी दी जा सकती है। बता दें कि ये नेता बंगाल के विभिन्न हिस्सों में काम करेंगे। इसके अलावा बिहार, झारखंड, असम और त्रिपुरा के नेताओं को भी बंगाल की रणनीति से जोड़ा जाएगा। बिहार चुनाव के बाद पश्चिम बंगाल का चुनाव BJP के लिए बेहद अहम है। अमित शाह से पहले पार्टी अध्यक्ष JP Nadda बंगाल दौरे पर आने वाले थे, लेकिन उनकी जगह शाह ने बंगाल का दौरा कर वहां की टीम से चर्चा की है। BJP का मानना है कि पश्चिम बंगाल में दस साल पहले जिस तरह से Mamata banerjee ने मकपा के शासन को उखाड़ फेंका था, अब वैसे ही माहौल है। लेकिन बंगाल की चुनावी सियासत बाकी राज्यों से काफी अलग है और BJP भी सालों से इसका अनुभव बखूबी कर चुकी है और अब BJP अपनी तैयारी भी कर रही है। इसीलिए BJP चुनावी दांवपेच में माहिर अलग अलग राज्यों के चुनिंदा नेताओं की एक टीम तैयार कर रही है, जो ममता की रणनीति को उन्हीं के तौर तरीकों से मात देगी। BJP की इस टीम में बिहार, झारखंड, असम, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, कर्नाटक, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के नेताओं को अहम जिम्मेदारी दी जाएगी। अब देखना होगा कि BJP की ये रणनीति कितनी कारगर साबित होगी। db live ki report.